क्या आपको पता है बहुत डिफरेंट टाइप के Mechanical Pencils आती हैं? तो आज हम जानेंगे different types of mechanical pencils. So मेरे पास कुछ इतने सारे Mechanical Pencils हैं। आज हम देखेंगे कि आखिर Mechanical Pencil कितने डिफरेंट टाइप्स में आते हैं और इन्हें यूज़ करके देखेंगे पेपर्स पर। सबसे पहले आती है 0.3 mm वाली Mechanical Pencil. 0.3 mm वाली बहुत ही ज़्यादा लाइट होती है और ये बहुत ही ईजिली ब्रेक कर जाती है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा थिन होती है। तो जब भी आप इससे आउटलाइन ड्रॉ करना चाहो तो बहुत ही केयरफुली आपको ड्रॉ करना पड़ेगा क्योंकि लीड ब्रेकेज बहुत ही ज़्यादा होती है 0.3 Mechanical Pencil में। फिर आती है 0.5 mm वाली Mechanical Pencils. ये काफ़ी ज़्यादा वाइडली यूज़ में है, सभी स्कूल स्टूडेंट्स इसे यूज़ करते हैं। 0.5 mm आइडल होता है लिखने के लिए और आप इसे आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो परफेक्टली। ये ज़्यादा थिन भी नहीं है, ज़्यादा थिक भी नहीं है और ये प्रेशर हैंडल भी कर सकती है। तो ये लीड ब्रेकेज भी ज़्यादा नहीं होती है। तो 0.5 mm जो कंसिडर किया जाता है वो बेस्ट होता है आउटलाइंस के लिए। फिर आती है 0.7 mm Mechanical Pencil. ये थोड़ी थिक लाइन देती है और ये काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होती है राइटिंग पर्पसेस के लिए। आप इसे आउटलाइन भी ड्रॉ कर सकते हो। इंडस्ट्रियल वर्क में 0.7 ही यूज़ होती है क्योंकि ये थोड़ी थिक होती है तो जल्दी इरेज नहीं होती है और लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर भी आप इसे कर सकते हो। फिर आती है 0.9 mm Mechanical Pencil. ये वाली पेंसिल की लीड जो है काफ़ी ज़्यादा थिक होती है और इसे आप थिक लाइन दे सकते हो अपने ड्राइंग में और हाईलाइट कर सकते हो डिफरेंट एरियाज़ को। फिर नेक्स्ट आती है 2.0 mm Mechanical Pencil. ये वाली पेंसिल की लीड सबसे ज़्यादा थिक होती है और इसे आप थिकर आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो। चलते हैं और इन्हीं सभी pencils को यूज़ करके देखते हैं। सो, सबसे पहले हम यूज़ करेंगे 0.3 mm वाली Mechanical Pencil को। तो आप देखो कितनी ज़्यादा थिन लाइन इससे ड्रॉ होती है। तो ये सबसे थिनेस्ट होती है Mechanical Pencil में 0.3 mm। अब ड्रॉ करते हैं 0.5 mm वाली Mechanical Pencil से। ये 0.3 से थोड़ी सी ज़्यादा थिक होती है और आउटलाइंस के लिए परफेक्ट होती है। 0.3 वाली से भी आप आउटलाइन कर सकते हो और 0.5 वाली से भी। वेल, मैं ज़्यादा 0.5 वाला ही यूज़ करता हूँ। फिर आती है 0.7 mm Mechanical Pencil. इसकी जो लीड होती है वो ज़्यादा थिक होती है इन कंपेरिजन टू 0.5 mm। इससे थिक लाइन ड्रॉ होती है और इससे भी आप आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो अगर आपको थिक आउटलाइन चाहिए तो। फिर आती है 0.9 mm Mechanical Pencil. इसकी जो लीड होती है ये 0.7 से भी ज़्यादा थिक होती है। नेक्स्ट है 2 mm Mechanical Pencil. इसकी लीड जो होती है वो सबसे ज़्यादा थिक होती है। सो, ये थी different type of mechanical pencils. आप कमेंट सेक्शन में बताओ कौन सी Mechanical Pencil आपको सबसे बेस्ट लगती है। ऐसे ही वीडियोज़ देखने के लिए do subscribe to my channel. Thank you.